लेंथ मालूम करने के लिए एक और इंस्ट्रूमेंट मीटर रूल है। मीटर रूल, जैसा कि आप देख सकते हैं, छोटी लेंथ या छोटे डिस्टेंसेस मेजर करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। आप लैब में ये मीटर रूल्स देख सकते हैं। ये वन मीटर तक लेंथ मेजर कर सकता है और इसकी एक्यूरेसी वन मिलीमीटर होती है या फिर 0.1 सेंटीमीटर और इसे लीस्ट काउंट कहते हैं। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि ये वन मीटर तक लेंथ मेजर कर सकता है तो इसकी एक्यूरेसी कैसे वन मिलीमीटर या 0.1 सेंटीमीटर हो सकती है? मीटर रूल की लंबाई वन मीटर होती है, जो 100 सेंटीमीटर्स के इक्वल है और आप जानते हैं 1 सेंटीमीटर 10 मिलीमीटर्स है। लिहाजा मीटर रूल पर लिए जाने वाली सबसे छोटी रीडिंग 1 मिलीमीटर होती है। मीटर रूल को एक्यूरेट मेजरमेंट के लिए इस्तेमाल करते हुए आपकी आंख वर्टिकली उस मार्क के ऊपर होनी चाहिए। अगर आपकी आंख गलत पोजीशन पर होगी तो आपको गलत रीडिंग्स मिलेंगी। इस तरह के एरर को पैरालैक्स एरर कहते हैं। स्क्रीन पर मौजूद ये इमेज दिखा रही है पैरालैक्स एरर ए, जबकि रीडिंग लेने का सही तरीका बी में दिखाया गया है। ये एरर मेजरमेंट में होता है जब आपकी आंख रीडिंग के लिए मेजरमेंट लेते हुए सही पोजीशन पर नहीं होती। तो स्टूडेंट्स, अभी के लिए इतना ही। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे वर्नियर कैलिपर की बात करेंगे। तब तक स्टे ट्यून्ड और देखने के लिए शुक्रिया।